हम लोग आज भगवत गीता के आठवें अध्याय के पंद्रहवें श्लोक को देख रहे हैं। तो आप लोग मेरे पीछे बोलिए, कोई माइक पे माइक हाँ रिकॉर्डिंग कोई व्यक्ति माइक पे बोलेंगे मेरे पीछे? मामुपेत्य पुनर्जन्म।
मामुपेत्य पुनर्जन्म।
दुःखालयम अशाश्वतम।
दुःखालयम् अशाश्वतम्।
नानुपवन्ति महात्मानः।
नाप्नुवन्ति महात्मानः।
नाप्नुवन्ति महात्मानः।
नाप्नुवन्ति महात्मानः।
संसिद्धिं परमां गताः।
संसिद्धिं परमां गतः।
इससे पहले वाले श्लोक में बोला गया था कि जो लोग अनन्य भक्ति करते हैं वे मुझको प्राप्त करते हैं। इस श्लोक में बोल रहे हैं, कोई प्रश्न करे कि आपको प्राप्त करने से क्या लाभ होगा, तो कह रहे हैं माम उपेत्य, मुझको प्राप्त करके पुनर्जन्म दुखालयम अशाश्वतम नानुपवंती, मुझको प्राप्त करके व्यक्ति दोबारा पुनर्जन्म को प्राप्त नहीं करता। और पुनर्जन्म प्राप्त करने में क्या कठिनाई है? दुखालयम अशाश्वतम, ये जगत दुख का घर है और अशाश्वत है। कोई कह भी ले कि भाई मैं एक, बस संभव नहीं है, लेकिन मान लीजिए कोई कहे कि मैं इस जगत के सारे दुखों की निवृत्ति कर सकता हूं, संभव नहीं है, तो भी अशाश्वतम, ये मृत्यु के समय व्यक्ति को शरीर त्यागना पड़ता है और अंततोगत्वा पूरे जगत का ही विनाश हो जाता है। इसके बारे में ये सारे श्लोक हैं। और ऐसे महात्मा लोग हैं वो मुझे प्राप्त करते हैं और क्यों, क्यों उस जगत में नहीं आते? समसिद्धिम परमाम गता, परम सिद्धि को प्राप्त करके, भगवत प्रेम प्राप्त करके भगवान के धाम में चले जाते हैं, वापस कभी नहीं आते। तो इस जगत में थोड़ा सा उसके फैन कम कर सकते हैं। इस जगत में कुछ करियर बनाने की क्या आवश्यकता नहीं है। जहां हर तरफ केवल दुख ही दुख है, ऐसी स्थिति में कोई करियर बनाने की फायदा नहीं है। करियर समझते हैं? करियर समझते हैं आप लोग? भविष्य कोई नहीं, भविष्य अगर हम भक्ति नहीं कर रहे हैं तो भविष्य बिल्कुल धूमिल है, अंधला है, क्योंकि एग्जिट पॉइंट कभी भी हो सकता है। और अगर व्यक्ति कुछ करना भी चाहता है तो इसी, उसी दृष्टि से करे, उसी उद्देश्य से करे कि वह भगवान की आगे कुछ के द्वारा सेवा कर पाएगा तो। लेकिन प्राय लोग भौतिकता में फंस जाने के बाद भगवान की सेवा कहाँ कर पाते हैं और भोग में अधिक प्रवृत्त हो जाते हैं। ठीक है, हम पढ़ते हैं आगे। मुझे प्राप्त करके महापुरुष जो भक्ति योगी हैं कभी भी दुखों से पूर्ण इस अनित्य जगत में नहीं लौटते, क्योंकि उन्हें परम सिद्धि प्राप्त हो चुकी होती है। फिर से याद दिलाएंगे श्रीमद् भागवतम का जो हम प्रवचन सुन रहे थे।
संयोग, अप्रिय अप्रिय संयोगा, प्रिय वियोगा। अप्रिय वस्तुओं का बार बार संयोग और प्रिय वस्तुओं का बार बार वियोग, ये हर योनि में, देवता योनि में भी चलता रहता है। तो व्यक्ति एक प्रश्न कर सकता है कि भाई लोग इतना दुख है तो लोग जगत से बाहर निकलना चाहते क्यों नहीं? अगर जगत में इतना दुख है तो जगत से बाहर क्यों नहीं निकलना चाहते? आप लोगों को बताइए तब भी क्यों नहीं निकलना चाहते? तो देखिए इसके एक सिंपल बात यह है, आलय का अर्थ होता है छुपा हुआ है, लय मतलब छुपा हुआ है। तो दुख तो है लेकिन दुख छुपे हुए हैं और हमारे मन के कारण। मन ये सोचता है कि थोड़ा सा एडजस्ट कर लो तो बिल्कुल ठीक हो जाओगे जगत। तुम्हें भगवान की जरूरत नहीं है, तुम भगवान के बिना भी सुखी हो सकते हो। थोड़ा सा एडजस्ट कर लो, अब बस थोड़ा सा एडजस्ट कर लोगे तो निश्चित रूप से तुम्हारी सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। क्या अपने मन में हम इस बात को देखते हैं? थोड़ा सा एडजस्ट करो, ये परेशानी आ रही है, अंजसा बहुत जल्दी से इस सोल्यूशन मिल जाएगा, इसको कर लो, उसके बाद तुम पूरी तरह सुखी हो जाओ, है ना। इस प्रकार से हमारा मन फंसाया रहता है। इसको हम आगे भी चर्चा भागवत में सुनेंगे। मन ही के कारण हम बार बार इस जगत में फंसे हुए हैं। थोड़ा थोड़ा एडजस्ट कर लो, थोड़ा थोड़ा एडजस्ट कर लो। एग्जाम्पल दिया जाता है कि राजा पहले किसी को प्रताड़ित करते थे तो पानी में डुबोते थे उसको, तो बहुत दुख मिलता था, बहुत दुख मिलता था, जैसे सांस उखड़ने वाली होती थी, थोड़े समय के लिए उसको बाहर निकाल लेते थे, तो बड़ा अच्छा है, और फिर उसको पानी में डुबो दिया करते थे। तो ये स्थिति है कि हम लगातार दुख भोगते रहते, थोड़ा सा सुख मिल जाता है हम सोचते हैं बहुत अच्छा है, ये जगत इतना बुरा तो नहीं। तो ये बात जो है इसी कारण से लोग इस, और दूसरा बात लोगों को पता भी नहीं कि ये जगत अनित्य है, इसी जगत को सत्य मानते बैठते हैं, लेकिन ये सत्य नहीं है। जगत, जगत सत्य कहाँ पे है? भगवान का धाम। तो जो भक्ति योगी उसको समझ पाता है। गीता भूषण टीका। कभी आपने ऐसे देखा है कि कोई बहुत गरीब व्यक्ति हो जो बहुत ही दयनीय अवस्था में हो, उस पे आपको दया आती है लेकिन उसको अपने आप पे दया नहीं आती? कभी देखा है आपने ऐसा? बहुत देखिए ना, पागल से घूमते रहते हैं, और कभी-कभी पागल हंसता है और कभी रोता है। उसके रोने और हंसने का कोई महत्व है? बहुत बहुत ही ज्यादा मर्म भेदी बात है अगर आप विचार करें। एक पागल के हंसने और रोने का कोई मतलब है? देखे हैं पागल को हंसते हुए? आप तो ऐसे कर रहे हो जैसे मैं कोई बहुत बड़ा वेदांत का वचन बोल रहा हूं। देखे नहीं किसी पागल को हंसते हुए और रोते हुए?
और और क्या नाम से आपने कभी देखा है रोते हुए? रोते हुए भी देखा है। तो उसके रोने और हंसने का कोई महत्व है? और क्या वह अपनी ही दयनीय स्थिति को समझ पा रहा है? नहीं दे पा रहा। ऐसे ही हम लोग को लगता है कि हम लोग दयनीय स्थिति में हैं। नहीं लगता ना? देख लो, अभी अपने को देख लो आप। आपको लग रहा है कि हम दयनीय स्थिति में हैं अभी। हम तो ठीक हैं, we are okay, not that bad, सही है, ठीक लग रहा है देखने में हम तो। कितनी बुरी स्थिति है, ऐसे शरीर में है जिसमें हमको रोज मल त्यागना पड़ता है। दयनीय स्थिति है कि नहीं? फिर भी लगता है ओके, you not that bad. उस पर भी हम अहंकार भी से विभूषित हो जाते हैं। अहंकार भी करते हैं, मैं कितना बुद्धिमान हूं, मैं क्या हूं, मैं ये हूं। बताइए दयनीय स्थिति है या नहीं? लेकिन देखिए कितनी बुरी बात है कि हमको अपनी स्थिति दयनीय नहीं लगती, और हमारी स्थिति को स्वर्ग वाले कहते हैं देखो कैसे खराब व्यक्ति हैं, और फिर उसके ऊपर वाले स्वर्गों को बोलो कहते देखो कितने फालतू के भोगों में पड़े हैं। इस प्रकार से उत्तरोत्तर सुख की अनुभूति होती रहती है। तब जो उच्चतर सुख को प्राप्त होता है वो कहता है देखो कितने निकृष्ट भोगों में पड़े हुए हैं लोग। तो ये स्थिति है हमारी। और अद्भुत बात है कि हमको भी ऐसा कोई कुछ अनकंफर्टेबल अनुभव नहीं होता। अनकंफर्टेबल क्या बोलेंगे? असुविधा अनुभव नहीं होती। और इस ये सब किसकी वजह से होता है? माया की वजह से। बार बार माया हमको मोहित करती रहती है। अगर वाकई इस जगत में अनकंफर्टेबल फील करें, असुविधा अनुभव करें, तो स्वभाव कम से कम इसी का अगर इतना भी समझें तो भी भगवान के धाम जाने की इच्छा होगी कि नहीं होगी? विचार नहीं बात। इसीलिए दुखालयम, दुख तो हैं लेकिन छुपे हुए हैं। गीता भूषण टीका, जो इस स्थिति को प्राप्त कर लेता है उसे क्या फल प्राप्त होता है? किस स्थिति को? भगवान की परम सिद्धि ने शुद्ध भक्ति जो हम बात कर रहे थे पिछले चौदहवें श्लोक में, अनन्य भक्ति को। जिन भक्तों को गुणों के गुणों का मैंने वर्णन किया वे महात्मा मुझे प्राप्त करके दोबारा इस भौतिक जगत जगत में जन्म नहीं लेते हैं। तो ऐसा मत सोचिए कि हम अगर भगवान के चरण कमलों की प्राप्ति करना चाहते हैं, प्रेम भक्ति प्राप्ति करना चाहते हैं, तो भगवान हमको यहीं पटके रहेंगे और अपना धाम नहीं देंगे। आपको याद है ना पिछले श्लोक में क्या बोला गया था कि भगवान अपने भक्त से विरह का अनुभव नहीं कर पा, समय सहन कर पाते, स्वयं ही भक्त को लेके जाते हैं। कुछ समय के लिए इस भक्त अपने भक्तों को इस जगत में रखते हैं ताकि भक्ति का प्रचार उस भक्त के द्वारा हो सके। भगवान स्वयं भक्ति का प्रचार नहीं करते, उसके माध्यम से कराते हैं, भक्तों के माध्यम से कराते हैं। नहीं तो लेके जाने के लिए तो तुरंत ही लेके जा सकते हैं। Make sense?
यस नो ठीक। यह भौतिक जन्म कैसा है? यह माँ के गर्भ में वास आदि के दुखों से भरा हुआ है। अब कभी-कभी लोग कहते हैं कि अरे हमको तो माँ के गर्भ में रहने का दुख याद नहीं है, तो ये कि कोई बहुत सुंदर दलील है। दलील मतलब आर्ग्यूमेंट। अगर आपको याद नहीं है तो यह तो समझते हैं कि हर, हर बच्चा माँ के गर्भ से ही होकर आता है। तो यही तो दिक्कत है कलयुग में कि लोगों की बुद्धि एकदम बंद हो गई है। जो बात एकदम स्पष्ट है उसको बिल्कुल नहीं समझ सकते। और ये कौन क्यों दे रहे हैं कि वो इस प्रकार से सोचना चाहते हैं, पापी हैं, इसलिए भगवान भी ऐसे ही ज्ञान उसके मन में स्फुरित कर रहे रहते हैं, समझ ही ना पाओ। यह जन्म शाश्वत नहीं है। जैसे ही जन्म होता है तुरंत ही वह लुप्त भी हो जाता है। क्या लगता है आपको, ये बात सही बोल रहे हैं? जैसे ही वह जन्म लेता है, बड़ी सुंदर टीका है, जैसे ही वह जन्म लेता है वह तुरंत मर जाता है। मानते हैं? आ, नहीं नहीं, ये अर्थ नहीं है ना ना। पर देखिए हमें लग रहा है कि हमारा समय नहीं कट रहा है, लॉकडाउन हो गया, बहुत लंबा समय चल रहा है, लेकिन हमारा पूरा जीवन भी ऐसा नहीं है, इस चुटकी मात्र भी नहीं। ब्रह्मा जी कह रहे हैं अनादि और अनंत शाश्वत समय में ब्रह्मा जी का जीवन कैसा है? जैसे कभी छौंका मारते हैं उसमें आग आ जाती है एक क्षण के लिए, ऐसा है। ब्रह्मा जी की परम आयु ऐसी है। मैं थोड़ा थोड़ा स्लो जा रहा हूं ताकि आप उसको थोड़ा सा डाइजेस्ट करते हुए चलिए, एक एक कौर को, एक एक बात को, एक एक तथ्य को। केवल प्रवचन सुनने के लिए नहीं सुनना है, इसे विचार करना है। जब ब्रह्मा जी का पूरी परम आयु केवल एक चुटकी की तरह है, तो मेरी आयु तो मैं चुटकी भी नहीं। मेरी आयु अगर ब्रह्मा जी के एक दिन से उसका भाग किया जाए तो चुटकी भी नहीं बजा पाएंगे। प्रभुपाद जी इस बात को तात्पर्य में रखेंगे। मैं ये बात क्यों कह रहा हूं? इसके द्वारा हमारा चित्त हम भगवान में एकाग्र करने के लिए प्रेरित होते हैं। इस जगत की वस्तुओं में, इंद्रिय भोग में अपने चित्त को लगाने के बजाय क्षणिक भोगों के लिए, जिससे कुछ सुख भी प्राप्त नहीं होता है, उसकी बजाय अपने चित्त को भगवान में अगर कुछ क्षण के लिए भी लगाएं तो भगवत प्राप्ति हो सकती है। हो सकती नहीं है, हुई है लोगों को। इसीलिए भगवान बोल रहे हैं राग और द्वेष से मुक्त हो। ये आदमी अच्छा है, ये आदमी बुरा है, ये मेरा शत्रु है, ये मित्र है, इसने मेरा मान किया, इसने मेरा सम्मान किया, इसमें हम फंसे रहे तो भक्ति में स्थिरता नहीं आ सकती। और ये सब क्षणिक है। जैसे आप देखिए कि स्वप्न बहुत लंबा लगता है कि नहीं, लेकिन ऐसा मैंने सुना है कि कुछ क्षणों के लिए ही होता है, लेकिन हमको उस सपने में बहुत लंबा लगता है।
हैं? ऐसा लग रहा है जीवन चल रहा है और ऐसा लग रहा है बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ये सब सॉल्व करना है, वो सब सॉल्व करना है, ये करना है, वो करना है। मुख्य बात है स्वप्न से जागृत होना। और स्वप्न से जागृति का परम साधन है भगवान का संकीर्तन, हरे कृष्ण मंत्र, ये कथा, भगवत गीता की कथा, भागवत की कथा। इसको परम महत्व देना चाहिए। लेकिन एक जैसे हम लोग स्वप्न में जगे रहते हैं, तब ये नहीं समझ पाते कि सबसे महत्वपूर्ण है कि जगना। बहुत बात बहुत सारी चीजें महत्वपूर्ण हमें लगती हैं। सभी के संग ये बहुत बड़ी, क्या कहेंगे उसको, मिसफॉर्चून, दुर्भाग्य है। सनत कुमार कहते हैं कि आत्म साक्षात्कार में सबसे बड़ी बाधा ये है कि व्यक्ति अपने आत्म साक्षात्कार से अधिक महत्वपूर्ण किसी और वस्तु को समझे। लाइनें बड़ी सिंपल है, लेकिन बहुत बड़ी, बहुत बहुत ज्यादा वेट है इनमें। कृष्ण भावना में मुझे प्रगति करना है, ये मेरा एकमात्र जीवन का लक्ष्य है और कुछ भी नहीं है। तो अगर इसके अलावा हम किसी भी कार्य या किसी वस्तु को महत्व दे रहे हैं तो सबसे बड़ी बात यही है। बड़ी कठोर लग सकती हैं बातें, लेकिन ये बहुत विचारणीय बात है। भक्त दोबारा जन्म नहीं लेते हैं क्योंकि वह परम सिद्धि रूपी मुझको प्राप्त कर लेते हैं। परम सिद्धि रूपी मतलब वह भगवान, बहुत मैंने पहले भी समझाया, श्रीपद रामानुजाचार्य कहते हैं कि वापस भगवान, भगवान के धाम जाने के बाद वापस क्यों नहीं आता? क्योंकि वापस आने का कोई कारण ही नहीं है। क्यों आएंगे? भगवान इतने मधुर हैं, उनसे संबंध इतना मधुर है, भगवान के संग रहने को मिलेगा, भगवान का धाम प्राप्त होगा हमेशा हमेशा के लिए। इतने अच्छे व्यक्ति, इतना असीमित आनंद प्राप्त होगा, तो छोड़ के व्यक्ति इस नरक में क्यों आएगा? बाद में भगवान कहेंगे कि अव्यक्तोक्षर इत्युक्तस तमाहु परमाम गतिम। एक बात और ध्यान देना चाहिए, कभी-कभी भक्तों को लगता है इतनी आसानी से कैसे पहुंच सकते हैं। हरे कृष्ण मंत्र जप करके, गीता भागवत सुन करके तो बड़ा आसान लगता है, ऐसे कैसे पहुंच जाएंगे, बिना कोई खास तपस्या के कैसे पहुंच जाएंगे? तो देखिए, इसका उदाहरण दिया जाता है कि अगर सही साधन का अवलंबन करे तो साध्य की प्राप्ति हो जाती है। जैसे अगर कोई कहे कि गेहूं उगाना है, तो गेहूं क्या साइंटिस्ट अपनी लेबोरेटरी में उगा सकता है? नहीं उगा सकता। अगर उसने मान लीजिए नोबेल प्राइज प्राप्त किया हो तब नहीं उगा सकता है। और वह किसान जो बिल्कुल पढ़ा लिखा ना हो, क्या वह अपने खेत में गेहूं उगा सकता है? सकता क्या है, उगा ही रहे हैं टनोटन। तो सही साधन का आश्रय लेने पे अयोग्य व्यक्ति भी बहुत आसानी से उस कार्य को कर सकता है।
यस यस कुछ कहना चाहते
जैसे अभी हम देख रहे हैं जितने पढ़े पढ़े लिखे साइंटिस्ट इंजीनियर सब घर में बैठे सिर्फ अनपढ़ किसान लोगों को खिला रहे हैं।
यस तो पॉइंट ये है कि जो गेहूँ है वह बड़ी आसानी से उगाया जा सकता है, लेकिन साइंटिस्ट रिसर्च करके भी एक कण गेहूँ का नहीं उत्पन्न कर सकते। तो उसी प्रकार से जो बड़े बड़े दार्शनिक हैं, जिनको बड़े बड़े विचिंतन कर रहे हैं, भगवान के चरणों की प्राप्ति नहीं कर सकते। लेकिन अनन्य भक्ति का आश्रय लेंगे तो भगवान की कृपा से भक्त बड़ी आसानी से भगवान को प्राप्त कर सकते। तस्य हम सुलभ पार्थ नित्य युक्त योगिनः। Does it make sense? कठिनाई क्या है? जो तथाकथित शुष्क दार्शनिक हैं, वह भगवान की बात पे श्रद्धा नहीं रखते, भक्तों के सामने झुकते नहीं, झुकना नहीं चाहते, अहंकार से भरे रहते, इस कारण से वो समझ नहीं पाते, अन्यथा समझना बड़ा आसान है। परमात्मा कौन है? कृष्ण। कितना आसान है। अगर गीता में विश्वास है तो समझ में आ जाता है, और नहीं तो फिर आप रिसर्च करते रहिए। भगवान का धाम कहाँ है? कितना आसान है, गोलोक एक ही झटके में बोल सकते हैं। श्रद्धा है भगवान में तो बिल्कुल सही उत्तर है, भले ही हम ना जानते हो लेकिन उत्तर बिल्कुल सही है। Does it make sense? तो ये बात बोल रहे हैं, बड़े आसानी से हम प्राप्त कर सकते हैं। भगवान के स्वरूप को ही परम गति कहा जाता है और वह शाश्वत हैं और भौतिक दृष्टि के समक्ष प्रकट नहीं होते हैं। क्या अर्थ है? भगवान का स्वरूप मतलब भगवान का जो सच्चिदानंद स्वरूप है जो गोलोक में प्रकाशित है, उसी को परम गति कहते हैं। परम, परम श्रेय, श्रेय समझते हैं, हाईएस्ट बेनिफिट, कि भगवान के इस दिव्य स्वरूप के सुख का अनुभव कर सके भक्त। और आप जानते हो कैसे करेगा? भक्ति के द्वारा। जब भक्ति हृदय में होती है, प्रेम होता है, तभी भगवान के उस दिव्य स्वरूप का अनुभूति भक्त को हो पाती है। तो वही परम गति है। भगवत गीता 7.21, कैसे लोग मुझे प्राप्त करते हैं? वे बड़े उदार मन वाले हैं। इसका अर्थ है कि वह मुझ पर ही अपने मन को केंद्रित करते हैं, जो ज्ञान और आनंद का समुद्र है और जो अपने भक्ति पर, भक्त पर कृपा करने के प्रति अभिमुख हैं और जो पूरी तरह से अपने भक्तों पर निर्भर रहते हैं। कुछ हिंदी में गड़बड़ है, आप लोग वैष्णव हैं, भाव स्वीकार कर लेंगे इसको। भक्तों को महामना कहा जाता है। क्यों महामना कहा जाता है, महाआत्मा कहा जाता है, महात्मा कहा जाता है? क्योंकि उनकी आत्मा, उनके मन में भगवान निवास करते हैं, जो सबसे महान है। वासुदेव महामना। जब भगवान वासु, भगवान को वासुदेव जी लेके जा रहे थे टोकरी में, तो वहां एक शब्द आया महामना। क्यों महामना? क्योंकि भगवान वासुदेव, वसुदेव जी भगवान को हृदय में भी धारण किए हुए थे। ऐसे ही अक्रूर जी जब यहाँ आ रहे थे तब भी वहां पे ऐसे शब्द आया महामना, भगवान को अपने मन में धारण किए हुए थे।
एक और बात आप उदार शब्द पे विचार कर सकते हैं, भागवत में बोला गया है, क्या है श्लोक? धर्म प्रोजित कैटभोत्र परमो निर्मत्सराणाम। जो परम निर्मत्सर हैं, पत परम पर उत्कर्ष असहनम इति मात्सर्यम। दूसरे का उत्कर्ष न सहन कर पाना ये मात्सर्य होता है। तो भक्त लोग इस जगत में किसी की तथाकथित भौतिक प्रगति से बिल्कुल भी ईर्ष्या नहीं करते, इसीलिए भगवान के और क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि उन्हें कोई स्वयं अभाव का अनुभव नहीं होता। वह भगवान की कथा सुनकर के पूरी तरह अभाव से रहित हो जाते हैं, तृप्त हो जाते हैं। जैसे अगर आपका पेट भरा हो, एकदम पेट भर गया है, तो अब लोग क्या खा रहे हैं आपका ध्यान नहीं जाता, ठीक है ना? तो भक्त लोग भगवान की कथा कीर्तन करके इतने तृप्त हो जाते हैं कि जगत में कोई अगर भौतिक रूप से आगे बढ़ा भी है तो कहते हैं अरे वो तो दुख में है, उसके वो तो खाली भौतिक वस्तुएँ इकट्ठा करके केवल दुख में है, वो सुख में नहीं। जैसे आप बता रहे थे कि एक व्यक्ति बहुत पैसे वाला है आपकी जानकारी में और बस दुखी हो रहा है, और दुख होना ही है। केवल धन इकट्ठा करते रहेंगे तो केवल दुख का, दुख को ही इकट्ठा कर रहे हैं, समझ लेना चाहिए। आप देख लीजिए हमारे आश्रम में भक्त लोग टीने में के नीचे रहते हैं, टीन के नीचे, थोड़ा सा फॉल सीलिंग कर दी गई है। किसी एक भक्त ने भी आज तक कंप्लेन नहीं किया, प्रभु जी मैं जिन और घर छोड़ के आया, आप टीने में रुकाते हो मेरे को, कम से कम ईंटे की छत तो देते। क्यों भाई इस पे कभी झगड़ा हुआ है? और नींद में कोई दिक्कत हो रही है? उठ ही नहीं पाते। और अद्भुत बात यह है कि हम लोग जानते हैं, एकदम स्पष्ट जानते हैं, जो ब्रह्मचारी लोग हैं एकदम स्पष्ट जानते हैं कि हम लोग कोई तपस्या नहीं कर रहे हैं। तपस्या तो बेचारे गृहस्थ लोग कर रहे हैं। और मैंने जब यह प्रश्न किया कि कौन तपस्या कर रहा है, मतलब मैंने पूछा कौन तपस्या कर रहा है कांग्रेगेशन में, तो कहा प्रभु जी आप तपस्या कर रहे हैं। हमने कहा हे भगवान, हम लोग आप लोग इतनी मेहनत करते हो, हम लोग तो कोई खास मेहनत नहीं करते, हम तो वह कार्य कर रहे हैं जो हमें अच्छा लगता है। मंगल आरती जाना अच्छा लगता है, जप करना भी अच्छा लगता है, क्लास सुनना अच्छा लगता है, हम तो अच्छे अच्छे कार्य कर रहे हैं, अच्छा प्रसाद खा रहे हैं, तो तपस्या कहाँ शुरू हुई हमारी? हमारी तो तपस्या शुरू ही नहीं हुई। और जब तो आपको भी करना है, अगर मान लीजिए बोलेंगे जब तपस्या है तो बच्चों को पालो, ये करो वो करो, फिर भी लोग कह रहे हैं नहीं ब्रह्मचारी लोग तपस्या कर रहे हैं। क्यों भाई आप लोग मानते हो तपस्या कर रहे हैं आप लोग? नहीं, वो तो सबको उठना पड़ता है, गृहस्थों को भी सुबह उठना पड़ता है। माइक पे बताइए।
ब्रह्मचारी लाइफ में अगर कोई सुबह उठ रहा है उसको स्पेशल मानते हैं, अभी वो चार बजे जो उठ रहे हैं।
नहीं, लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि इतना तपने के बाद भी लोग परेशान, लोगों को नहीं लग रहा कि वो तपस्या है, सोच रहे हैं हम तपस्या कर रहे हैं।
हमारी तपस्या दिव्य है ना।
खाली हम ये कहना चाह रहे हैं कि भक्त लोग इस समय अगर श्रवण कीर्तन न करें तब उनके मन में भी ऐसे विचार आएगा, अरे टीने के नीचे रह रहे हैं, अरे ये खाने को प्राप्त नहीं हो रहा, अरे वह खाने को प्राप्त नहीं हो रहा। मैं इसलिए बोल रहा हूं, मृत मरणासन अवस्था में ये हम कभी मेरी बहुत इच्छा होती है इस टीका को समझाने के लिए कि, कि शुकदेव गोस्वामी ने परीक्षित महाराज को कथा क्यों कही। इस पे बहुत टीका की गई, बहुत टीका, बहुत सुंदर। लेकिन एक बात परीक्षित महाराज कहते हैं कि मैं आज सुख का अनुभव कर रहा हूं, अब मैं अनुभव कर रहा हूं कि आज तक मैं केवल जला हूं, केवल जला हूं। मैं इस बात क्यों बोल रहा हूं, भक्त लोग भगवान की कथा सुन करके, जप करके, भक्ति करके अपने हृदय में जो भी न्यूनता है, अभाव है, उसको खत्म कर देते हैं, तृप्त हो जाते हो कि भाई हमको ये मिल गया, हमें और कुछ नहीं चाहिए और कुछ नहीं करना। इसलिए बोले उदार मन वाले हैं, जगत से उन्हें कुछ नहीं चाहिए। समझ में आ रहा है मेरी बात? ना कोई मान चाहिए ना सम्मान चाहिए, कुछ मतलब नहीं। और क्यों? क्योंकि अपने मन को वह केंद्रित कहाँ करते हैं? भगवान कृष्ण में, जिनसे सारा ज्ञान आ रहा है, सारा आनंद आ रहा है, वह होता है। और दूसरा किस प्रकार के भगवान? जो अपने भक्तों पर कृपा करने के प्रति अभिमुख हैं, बड़े उत्साहित हैं भक्तों पर कृपा करने के लिए। ये बात ध्यान दीजिएगा कि जो व्यक्ति भौतिक इच्छाओं से भी भगवान के पास आता है तो भगवान तो पहले से सोच रहे थे इसे कुछ देना है। भगवान के सामने बोलने की आवश्यकता भी नहीं है। भगवान तो पहले सोच ली तुम्हारे हृदय में क्या इच्छा है, उसको पूर्ण करना चाहते हैं। समझ रहे हैं? जैसे कर्दम मुनि ने भगवान से बोलते हैं कि अरे मेरी इच्छा है कि शादी करना है ऐसे करके, तो भगवान ने कहा हाँ मैंने सोच लिया है और वो आपके लिए बहुत सुंदर राजकुमारी है, वो शादी करने के लिए आएगी इस प्रकार से। तो जो भौतिक भोग है वह भी भगवान देते हैं अगर कोई भौतिक इच्छा से जाता है, और निष्काम भावना से जाए तो फिर क्या कहना। अगर आपके हृदय में भगवान को प्राप्त करने की इच्छा है, प्रेम करने की इच्छा है, तो भगवान का भी आपसे कहीं अधिक आग्रह है कि इस व्यक्ति को मेरा प्रेम प्राप्त हो, बस थोड़ा टेस्ट करते हैं। समझ रहे हैं मेरी बात? और धीरे धीरे अपने जीवन में देखेंगे कि भक्ति में बढ़ने की जो भी इच्छा थी, एक इच्छा बता देना जो पूर्ण ना हुई हो। आपकी इच्छा तीव्र होनी चाहिए कि मैं भक्ति में प्रगति करूं और आपकी इच्छा पूर्ण ना हो, ऐसा असंभव, ऐसा हो नहीं सकता, ऐसा हो नहीं सकता है। आप कुछ भी सोचिए, मुझे भागवतम समझ में नहीं आती, भगवान मुझे थोड़ा मदद कीजिए, आप देखो समझ में आने लग जाएगी। आप कहें कि भगवान मेरे को गीता समझ में नहीं आ रही, समझ में आ जाएगी। मुझे प्रीचिंग का मौका दीजिए। हमारे प्रभु जी बोलते, प्रभु जी मैं चाह रहा था कि मैं मुझे पूरा सेवा मिले, पूरे दिन सेवा मिले, पूरे हफ्ते सेवा मिल जाए। एक इतनी सेवा हो बेचारे थक गए, गुरु जी मैं बहुत थक गया। मैंने कहा ठीक है रेस्ट कर लो। थी इच्छा कि नहीं? और आपने सोचा भी नहीं था इस तरह से भगवान व्यवस्था करेंगे। आप ठाकुर जी की भगवान की सेवा की इच्छा करें और सेवा ना मिली, असंभव है, असंभव, इम्पॉसिबल। कृष्ण सेवा देंगे ही आपको। उनका बड़ा आग्रह है अपने भक्तों पर कृपा करने के लिए। आप देखो भगवान का गुण, एक गुण है कि अपने भक्तों की इच्छा जरूर पूर्ण करते हैं। अब देखना, हाँ और एक और बात है, मैं एक बार इसको पूरा कर लेता हूँ। और इनका दूसरा गुण जो है वो ये है कि अपने भक्तों पर निर्भर रहते हैं। मैं बताऊँगा पहले, भक्तों पर निर्भर रहते हैं।
हेलो।
भगवान अपने विग्रह के रूप में क्यों आते हैं, क्यों प्रस्तुत करते हैं? ताकि भक्त लोग सजाएँ। जैसे माता जी बता रही थी कि थक गई थी और सो गई, फिर एकदम से याद अरे गोपाल जी तो जगे रह गए। मतलब जब तक भगवान को नहीं सुलाएँगे तो भगवान सोएँगे नहीं, जब तक भगवान को नहीं खिलाएँगे खाएँगे नहीं। महाराज बहुत अच्छा बोल रहे थे, आज के लड़के बड़े नालायक हैं, माँ को बोलेंगे ये नहीं बनाया वो नहीं बनाया, लेकिन कृष्ण को अपना लड़का मानेंगी तो जो बनाएँगे चुपचाप खा लेते हो, है कि नहीं? कभी कंप्लेन नहीं करते, मुस्कुराते रहते। तो इस प्रकार से कृष्ण के ये जो विग्रह है भगवान का, ये भगवान इसलिए प्रस्तुत करते हैं ताकि भक्तों को वही सेवा करने का भाव प्राप्त हो जो गोलोक में है। गोलोक में यशोदा मैया यही तो सोच रही है कि अरे मैं कृष्ण को नहीं खिलाऊँगी तो क्या होगा, एंजाइटी होती है कि नहीं? इसलिए भगवान अपने आप को असहाय अवस्था में रखते हैं, नहीं कपड़ा चेंज करोगे तो नहीं पहनूँगा, इस प्रकार से। कुछ कह रही थी आप?
हाँ, जैसे ये कहा ना कि अगर हमारी इच्छा अंदर से है कि हमको ये सेवा मिल जाए या कुछ भी, तो वो जरूर मिलता है।
हम्म।
जैसे कि भगवत गीता का सत्संग ऊपर होता था, मेरे को तीसरा साल लग गया, लेकिन जब भी ऊपर से आवाज कीर्तन की आती थी या सत्संग की, तो मैं <laughs> बेचैन होती थी कमरे से, कभी तो इधर आके खड़ी होती थी, कभी सीढ़ी के पास खड़ी होती थी, कभी उधर, क्योंकि ब्रह्मचारी आश्रम में जाना मना है।
हम्म। हम्म।
हैं, तो हमने बिमला लोग जब आए थे भरतपुर से, तब भी ये बात हुई, माता जी ऊपर से आता है, वो लोग भी खड़े होते थे कि बड़ा खराब लगता है, अगर ये नीचे हो तो बड़ा अच्छा हो। तो ये अपने आप ही ठाकुर जी ने कृपा करी कि अब ये नीचे होने लगा, तो बहुत खुश है, हम रोज ही आते हैं।
यस। हाँ। वेरी गुड। परम पूज्य राधा गोविंद महाराज जी एक बार हनुमान प्रसाद पोद्दार जी को पूछे कि आप किस प्रकार से भागवत में मुझे डूबे रहते हैं, तो मेरी भी बड़ी इच्छा है इस प्रकार से। तो उन्होंने कहा आपकी इस प्रकार से इच्छा है तो भगवान आपकी इच्छा पूर्ण करेंगे। तो ये सद इच्छा आपको रखनी चाहिए। हम भगवान के बारे में सुनते हैं, प्रहलाद महाराज के बारे में सुनते हैं, हमारी इच्छा नहीं आती कि हम भी इस प्रकार से अच्छे भक्त बन सकें। तो जब ये इच्छा आती है तो फिर हम भगवान उस इच्छा को नोट करते हैं, कालांतर में आप देखना वो इच्छा को पूर्ण करेंगे। इसीलिए भक्तों का चरित्र सुनना बहुत जरूरी है कि किस प्रकार से भक्तों ने भगवान से प्रेम किया, तो हमारे हृदय में भी इच्छा आ जाए कि भगवान हमसे भी ऐसा प्रेम करेंगे क्या, या हम भी भगवान से इस प्रकार से प्रेम कर सकते हैं। आप मेरी बात समझ रहे हैं? और भगवान उसको नोट कर लेते हैं, अच्छा इसने ये इच्छा करी है, ठीक है, तो अपने भक्तों पर निर्भर करते हैं। यस प्रभु। हाँ, एक और बात है, जैसे भगवान बोल रहे हैं ये गीता का ज्ञान जो दूसरों को देता है ये मुझे बहुत प्रिय है, इससे अधिक सेवक ना तो कोई प्रिय था, ना कोई है, ना कोई होगा, तो कहिए आप खुद ही दे लीजिए। तो क्या उत्तर है? भगवान को अच्छा लगता है अपने भक्तों पर निर्भर रहना। काम तो वही कराते हैं। आज सुबह हमने गीता में पढ़ा, भागवत में पढ़ा था ना, जो कुछ भी कहीं भी कैसे भी किसके लिए किसी के द्वारा जो कुछ भी हो रहा है भगवान की शक्ति से ही हो रहा है। भाई मैं कुछ सोच रहा हूं और मुझे बोल रहा हूं, मुझे तो ना पता कैसे हो रहा है, पता है आपको? आपको समझ में आ रहा है मैं कैसे बोल रहा हूँ, क्या बोल रहा हूँ? आपको ये भी समझ में नहीं आ रहा है कि आपको समझ में कैसे आ रहा है।
समझ में आ रहा है? भगवान शक्ति दे रहे हैं, लेकिन एग्जैक्टली कैसे हो रहा है हमें नहीं पता, कैसे सुन रहे हैं, कैसे समझ रहे हैं, कुछ नहीं पता हमको। तो इस, यह जानना, यह स्मरण करना बहुत जरूरी है ताकि हम कोई क्रेडिट नहीं लें, लेकिन भगवान क्रेडिट देंगे जरूर। तो चाहे प्रचार का कार्य हो, चाहे उनके विग्रह की सेवा हो, भगवान हम पर निर्भर, भगवान को अपने भक्तों पर निर्भर होना अच्छा लगता है। कुछ कह रहे थे आप?
जी हम चाहते हैं जो सेवा वो मिलता है, लेकिन थोड़ा टाइम लगता है। जैसे माता जी के किसी उदाहरण में माता जी को तीन साल लगा।
तो यही तो बात बोल रहे हैं कि टाइम लग सकता है। क्या बोलते हैं, भगवान के घर में देर है लेकिन अंधेर नहीं है। तो प्रार्थना करते रहिए, भगवान मुझे आपके चरणों में प्रेम दीजिए, प्रेम बिना व्यर्थ मोरा दरिद्र जीवन, दास करी वेतन मोरा दिया प्रेम धन। आपके चरणों में प्रेम के बिना मेरा जीवन व्यर्थ है। आप दास, अपना दासत्व दीजिए और उसके बदले में क्या वेतन चाहिए? आपका प्रेम चाहिए। ये मांगते रहना चाहिए। भगवान तो हमारी केवल उत्कंठा को देखना है। एक छोटी सी कथा भी बोलना चाहता हूँ संबंध में कि एक बार अब कथा सुनी है, शास्त्र से तो नहीं है लेकिन भाव सही है। भगवान विराजमान थे द्वारका में और बहुत सारे लोग आ रहे थे उनसे कुछ मांगने के लिए। जैसे आते वक्त ले लो ये, हाँ ठीक है, ले लो ये, ले लो ये, ले लो ये ले लो। एक व्यक्ति आया और उसको बेचारा खड़ा रहा, खड़ा रहा, बहुत लोग आगे चले गए, बहुत लोग आगे चले गए, वो बेचारा खड़ा ही रहा वहां पे। तो भक्तों ने पूछा कि भाई क्या चक्कर है, इसको क्या चाहिए जो आप इसको इतना प्रतीक्षा करवा रहे हैं? तो कहते हैं ये मेरा प्रेम चाहता है। समझ में आया? बाकी लोग छोटी छोटी वस्तुएं प्राप्त करना चाहते थे, ले लो कोई दिक्कत नहीं, ले लो ले लो, जाओ कोई बात, खुश रहो। लेकिन अगर कोई प्रेम चाहता है तो भगवान प्रतीक्षा कराते हैं थोड़ा सा। और इस चीज को चैतन्य चरितामृत में बोला गया कि यदि कोई भुक्ति मुक्ति से शुद्ध, शुद्ध हो जाता है तो भगवान देखिए क्या कहते हैं, पिंड छुड़ा लेते हैं। लेकिन अगर कोई भगवान का प्रेम ये सब चीजों को रिजेक्ट करता है तब भगवत प्रेम प्राप्त होता है। ये हमेशा ध्यान रखिएगा, भक्ति कर रहे हैं तो और भौतिक वस्तु भी प्राप्त होंगी, उसको रिजेक्ट करना पड़ेगा आपको, ये नहीं हमें नहीं चाहिए ये, तब भगवत प्रेम प्राप्त होगा। ठीक है, पढ़ें। वह साष्टी आदि सिद्धियों को महत्व नहीं देते। देखिए लिखा है ना ये बात, अगर भगवान सिद्धि देते हैं कुछ देते तो ना हमें वो सब नहीं चाहिए। आपको आपने पढ़ा होगा प्रहलाद महाराज कह रहे हैं भगवान मैं तो ऐसे असुर कुल में हूं, आप मुझे भौतिक वरदान के प्रति क्यों प्रलोभन दे रहे हैं? तो भगवान इस प्रकार का प्रलोभन देंगे। एक भक्त बहुत अच्छा बोल रहे थे, कह रहे थे यदि आपको भगवान का दर्शन हो कालांतर में तो भगवान, और भगवान कहे तुम्हें क्या चाहिए, तो कभी कुछ भौतिक मत मांगना। <laughs> भागवत सुन लेना पहले से, होगा ना कभी ना कभी दर्शन आपको। तो भगवान कहें बेटा तुम्हें क्या चाहिए, जो चाहिए वो मैं दे सकता हूं, तो कभी मत बोलना कि मुझे कुछ भी भौतिक चाहिए, यही बोलना कि भगवान की भ-, आपके चरणों में भक्ति प्राप्त हो।
कुछ कहना चाह रहे हैं? वे मुझे ही अपने जीवन को धारण करने वाली दवा के रूप में लेते हैं। कितना सुंदर अर्थ है, देखिए। ये नहीं लूँगा तो मैं मर जाऊँगा। इस प्रकार की बात भक्तों की होती। हम लोग के अंदर वह गुण नहीं है, लेकिन हम कम से कम सुनना चाहिए और इस प्रकार के गुण को धारण करने की अभिलाषा होनी चाहिए। ऐसे व्यक्ति मुझको प्राप्त करते हैं जो परम सिद्धि है। क्या परम सिद्धि है? भगवान कृष्ण स्वयं। नोट, यह श्लोक दर्शाता है कि जो भक्त केवल भगवान के ही परायण हैं, वे अन्य भक्तों से श्रेष्ठ है। अन्य भक्त अर्थात जो लोग साष्टी सामीप्य, सालोक्य इत्यादि चाहते हैं, उनसे श्रेष्ठ है। यहाँ वो क्या चाहते हैं? केवल भगवान का प्रेम चाहते हैं। और कुछ अपेक्षा नहीं कि भगवान इसके बदले में और कुछ भी दे। वो अपने आप भगवान देंगे, वो अलग बात है, लेकिन वह भगवान से प्रीति करना चाहता है, ये मुख्य बात। तात्पर्य, इस जगत में भी कुछ लौकिक बातें बोलते हैं, तुम मुझे मिल गई तो पूरा जगत मिल गया, ऐसे करके कहते हैं कि नहीं? तो पॉइंट ये कहने का अर्थ ये है कि उस व्यक्ति का, उस स्त्री या स्त्री का पुरुष को से इतना प्रेम है, प्रेम ये काम जो भी कह लीजिए, कि उसको प्राप्त करके वो सोचता है कि बस बस मुझे जगत में और कुछ नहीं चाहिए। ऐसे कुछ गाने सारे गाने इसी प्रकार के होते हैं। तो वो गाना हमें भगवान के लिए गाना है। <laughs> मतलब आप भगवान के आश्रय प्राप्त हो गया, भगवान आपकी सेवा हमें प्रेममय सेवा दे दीजिए, हमें और कुछ नहीं चाहिए। ये तो हम उसको एस्पायर क्यों नहीं कर पाते कि हम समझ नहीं पा रहे कि उस प्रेममय सेवा में कितना सुख है। एक माता जी को अपने लड़के के लिए, बच्चे के लिए खाना बनाने में सुख मिलता है, तभी तो प्रेम से बनाती हैं। बाहर के लोगों के लिए उतना प्रेम से नहीं बना सकती, स्नेह नहीं है। तो जब भगवान से प्रेम होता है, मैं कई बार रिपीट कर चुका हूँ, चाहे भक्त कोई भी सेवा करे उसको बहुत सुख प्राप्त होता है। तो प्रेममयी सेवा ही जीवन का परम पुरुषार्थ है। अनुपम कृष्ण प्रभु तात्पर्य पढ़िए।
तात्पर्य, चूँकि ये नश्वर जगत जन्म, जरा तथा मृत्यु के क्लेशों से पूर्ण है, अतः जो परम सिद्धि प्राप्त करता है और परम लोक कृष्ण लोक या गोलोक वृंदावन को प्राप्त होता है, वह वहाँ से कभी वापस नहीं आना चाहता।
क्यों नहीं आना चाहता? क्यों आएगा भाई, इतना अच्छा सुख मिल रहा है तो क्यों आप इतना दुख में भोगने के लिए आएँगे? एक बार भक्त ने किसी ने बोला कि हम यहाँ पे क्यों आए भौतिक जगत में, तो हमारे गुरु महाराज बोले कॉजलेस फुलिशनेस। <laughs> इस क्या कहेंगे इसको हिंदी में कैसे क्या, बिना कारण की मूर्खता, अकारण, अहेतु की मूर्खता। <laughs> कोई कारण नहीं है, क्यों आए, मूर्ख है और किस लिए आए? यस,
इस परम लोक को वेदों में अव्यक्त अक्षर तथा परमागति कहा गया है।
देखो, ये टीका अभी टीका में हम पढ़ चुके हैं इसका। यस
दूसरे शब्दों में यह लोक हमारी भौतिक दृष्टि से परे है और अवर्णनीय है, किंतु यह चरम लक्ष्य है जो महात्माओं का गंतव्य है।
एक इंटरेस्टिंग बात है, भौतिक दृष्टि से परे है, इसका मतलब यह नहीं है कि वो है नहीं। प्रभुपाद जी बड़ा अच्छा एक तात्पर्य में कहते हैं कि जैसे चंद्रमा है ना, सूर्य है ना, ऐसे ही भगवान का धाम भी है। क्यों भाई? तो कुछ बात गीता की समझ में आती है, यान्ति देवव्रता देवान तो देवताओं में चंद्रलोक है कि नहीं? दिख रहा है। सूर्यलोक है कि नहीं? है। अच्छा सूर्य सूर्य है, ये कैसे मालूम चला? सुन करके, गुड बॉय। चंद्रमा चंद्रमा है कैसे मालूम चला? सुन करके। तो भगवान का धाम है ये कैसे मालूम चलेगा? सुन करके। ध्रुव लोक है कि नहीं? कैसे मालूम चला? किसने बताया? नहीं, माँ ने। बचपन में माँ बताती, बेटा ये देखो तो ध्रुव तारा। आपको याद नहीं होगा, प्राय बचपन में हम लोग माता जी को बताते थे, देखो बेटा ध्रुव तारा, और ध्रुव की कहानी भी सुनाते थे कि हाँ कहानी में ये गड़बड़ था कि वो बोलते थे कि ध्रुव महाराज ही तारा बन गए। <laughs> ध्रुव महाराज तारा नहीं बन गए, लेकिन ध्रुव महाराज उस लोक को प्राप्त हुए। हम ऐसे बताया करते थे ना, ध्रुव महाराज तारा बन गए, ध्रुव महाराज तारा नहीं बने। हाँ। <laughs> तो ध्रुव तारा जो है, ध्रुव ध्रुव महाराज तारा नहीं बन गए थे, लेकिन ध्रुव उस लोक में गए थे। तो इस प्रकार से हम लोग बचपन में ही हमारी स्वाभाविक रहती है, सुनते हैं, विश्वास कर लेते हैं। तो उसी तरह से हम लोग अगर भगवत गीता के आधार पर सुने तो भगवान का धाम नित्य धाम है, है ना? आप यहाँ आप और हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं विचारने को? तैयारी करना चाहिए ना वहाँ जाने की। अरे भाई, जैसे आप एयरपोर्ट पे हैं मान लीजिए, और आपकी फ्लाइट आ गई, आप कहें मैं कॉफी पीऊँगा, थोड़ा कॉफी पी लेता हूँ मैं भी। कॉफी तो नहीं पीते भक्त, लेकिन मान लो ये थोड़ा दारू पी लेते हैं, दारू पी सकते हैं ना, <laughs> दारू पी लूं, अरे देखो वो देखो कितनी लड़की लड़की कितनी सुंदर जा रही है, देखो वहां पर कितनी सुंदर लड़की जा रही है, देखेंगे ना, अरे भैया फ्लाइट पकड़नी है, मैं कॉफी पीऊंगा, लड़कियों को देखूंगा, शराब पीऊंगा, ये करूंगा कि लाइफ फ्लाइट पकड़ूंगा, फ्लाइट छूट जाएगी भाई साहब। करते कि नहीं? जो लोग हवाई जहाज पे बैठे वो समझ गए, सब सब जैसे घंटी बजती है तुरंत भागना चालू करते हैं सब लोग, लाइन में लगना चालू लग जाते हैं, अरे हमारी फ्लाइट ना छूट जाए। आप मेरी बातें समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाहता हूँ? अगर हम भगवत धाम जाने के लिए फोकस्ड हैं तो इन डिस्ट्रैक्शन से अपने आप हम मुक्त हो जाएंगे। जैसे हमारे पार्थ प्रभु, आप माइक पे उत्तर दीजिएगा, मैं बताता हूँ प्रश्न कीजिए। अगर आप 20 किलोमीटर प्रति घंटा पे टवेरा चला रहे हैं तो लेफ्ट राइट देख सकते हैं?
बीस किलोमीटर।
हाँ, आराम से।
हाँ आराम से,
50 पे, 80,
आराम से, हाँ थोड़ा
हाँ, और 160, फिर फोकस, आप समझ गए?
नहीं, फिर तो एकदम
तो यानी कि अगर बड़ी तेजी से, बहुत सुंदर बात, बहुत सुंदर बात, परम पूज्य आप महाराज सुनते हैं, हलधर महाराज बोलते हैं कि भाई आपको पॉइंट ए से पॉइंट बी में जाना है या दिल्ली से वृंदावन पहुंचना है, अगर कोई टाइम लिमिट नहीं है तो आपकी स्पीड वो तेज नहीं होगी।
एक महीने में पहुँचना है, दो साल में पहुँचना है, ठीक है पहुँच जाएँगे, आराम चल रहे हैं, फिर भी सो रहे हैं, फिर उठ रहे हैं, पहुँच जाएँगे किसी तरह से। लेकिन यदि आपने सोचना, सोच, मतलब सोचना है कि अरे आज भाई फेस्टिवल है, मुझे दो घंटे में पहुँचना है, कि डेढ़ घंटे में पहुँचना है, तो फिर गाड़ी तीस स्पीड तेज की जाएगी। समझ रहे हैं मेरी बात? तो अगर भगवान के धाम इसी जन्म में पहुँचना है तो स्पीड थोड़ा तेज करेंगे, जब अच्छे से करेंगे, भक्ति ठीक से करेंगे। और नहीं क्या है भाई पहुँच जाएँगे, जब पहुँच जाएँगे तो फिर ठीक है, एक जन्म, अगला जन्म, दूसरा जन्म, तीसरा जन्म, ऐसे होता रहेगा, धीरे धीरे करके पहुँच जाएँगे। तो मैंने स्पीड वाली बात क्या करी, एकदम फोकस रहेगा कि नहीं मुझे भगवान को संतुष्ट करना है। भगवान कैसे संतुष्ट होते हैं? श्रवण कीर्तन भक्ति के द्वारा संतुष्ट होते हैं। तो भक्ति में ही अपने चित्त को लगाएगा, इधर उधर नहीं जाने देगा। कुछ कह रहे थे आप?
वो आप एग्जाम्पल दे रहे थे ना एरोप्लेन वाला, ये हमारे साथ प्रैक्टिकल हुआ था। हावड़ा स्टेशन पे लेटे थे और ट्रेन बारह बजे चलनी थी। हमने बोला चल पाँच मिनट और सो लेते हैं, ट्रेन आएगी चल पड़ेंगे। वो पाँच मिनट के चक्कर में ट्रेन निकली, हम बहुत भागे उसके पीछे, हाथ नहीं आई।
ये सर, ये सोचते हैं हम, बहुत अच्छा उदाहरण प्रभु जी ने दिया। इस प्रकार से सोच रहे हैं कि मानव जीवन तो मिलेगा ही, अरे ये संकीर्तन तो रोज ही मिलता है लोगों को, कौन रोज ही तो छह बजे से प्रभु संकीर्तन करते हैं, क्या जाना है, और थोड़ा बातें कर रहे हैं तो फिर जाऊँगा, ठीक। लेकिन बाहर जाके देखिए लोगों को, हफ्ते में अब जैसे भरतपुर में प्रचार करने जाते हैं बेचारे भक्तों को, अब कब से कोई संकीर्तन प्राप्त नहीं है, कितना समय हो गया, एक एक डेढ़ डेढ़ महीना हो गया। सोचा कभी आपने? महाराज यही बात बोल रहे थे कि हम, हमें जो सुविधा प्राप्त है उसका हम कभी कभी मूल्यांकन नहीं कर पाते। तो ये सब बातें हैं, लोग समझ नहीं पाते। आए गीता क्लास तो होती रहती क्या। तो इस प्रकार की विचार अगर व्यक्ति करता है तो फिर वही स्थिति बोल रहा है कि मतलब वह थोड़ा सा फिक्स्ड नहीं है भगवान के बारे में जाने के लिए। यस।
महात्मा अनुभव सिद्ध भक्तों से दिव्य संदेश प्राप्त करते हैं और इस प्रकार वे धीरे धीरे कृष्ण भावनामृत में भक्ति विकसित करते हैं।
अच्छा, एक इंटरेस्टिंग बात है ना, आपने उस दिन बहुत अच्छी बात बोली थी, भागवत एक अनुभव है, याद है आपको? बहुत अच्छी बात प्रभु जी ने बोली थी। भागवतम में शुद्ध भक्तों के अनुभव को रिकॉर्ड किया गया है और उन भक्तों से हम सुनते हैं, प्रहलाद महाराज से सुन रहे हैं, शुकदेव गोस्वामी से सुन रहे हैं। ये क्या है? यस्यानुभाव, य, य, यम, नहीं, यम नहीं, यस्यानुभाव, यस, यस्यानु, अपने अनुभव से कृष्ण कितने सुंदर हैं, कितने कृपालु हैं, ये भक्तों का अनुभव है और वह उसको, अ, मतलब प्रसारित कर रहे हैं कृपा करके। तब हम जैसे जो लोग जो भगवान को नहीं समझ पाते हैं वह उनके अनुभव से सुन करके समझें और कृष्ण को प्रेम करना सीखें। आज ही मैं सुन रहा था कि जब हम भगवान कृष्ण के बारे में सुनते हैं तब हम किसी बाबा, किसी देवता के प्रति आसक्ति को त्याग पाते हैं। उनके गुणों को सुनते हैं तब उनका भजन करने की इच्छा होती है। मेक सेंस? यही बात बोल रहे हैं। तो शुद्ध भक्त से सुनना चाहिए। यस।
और दिव्य सेवा से में इतने लीन हो जाते हैं कि वे ना तो किसी भौतिक लोक में जाना चाहते हैं, यहाँ तक कि ना ही वे किसी आध्यात्मिक लोक में जाना चाहते हैं।
अब एक भक्त ने पूछा अच्छा ये भाई वैकुंठ लोक या गोलोक में अच्छा कौन सा है? <laughs> मुझसे प्रश्न किया अच्छा कौन सा है? बड़ा उन्होंने ईमानदारी से प्रश्न किया। हमने गोलोक बहुत अच्छा है। हम्म, क्यों अच्छा है? मैं कृष्ण के आप एकदम पास में रह सकते हो। हम्म। हूँ कहने का मतलब क्या हुआ? सुन अच्छा अच्छा ठीक है तो हम गोलोक के लिए प्रयास करेंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इसीलिए श्रवण करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम भगवान विष्णु के बारे में श्रवण करते तो ये सोचते हैं हाँ वैकुंठ जाना ही सर्वश्रेष्ठ है, वो भी अच्छा है। लेकिन गोलोक मिल जाता तो बहुत अच्छा रहता। मुझे तो हँसी आ रही थी। मेरी बहन बोलती है एक दिन, भजन तो कुछ नहीं करती है, लेकिन बोलती है, गोलोक पहुँच जाते तो बहुत अच्छा हो जाता। हमने करे तुमने अच्छा लगा, कम से कम तुम्हारी इच्छा तो आई। हमने कैसे फ्री में पहुँच जाओगी, कुछ तो भजन करो, कुछ तो भक्ति करो। मुझे हँसी इस बात पे आती है कि वह रोज संसार दावला प्रार्थना गा रही है। उसका अर्थ नहीं पता होगा उसको शायद, और उसको ये भी पता नहीं है कि ये प्रार्थना गाने से क्या हो जाएगा। आप देख रहे हैं भगवान की कृपा। आप लोग कुछ गिनेंगे ना, गा रही तो गाने तो संसार दावला, उसको पता नहीं, ये भी पता है कि प्रभुपाद जी से गुरु महाराज है कि नहीं। वंदे गुरु श्री चरणारविंद, खाली गाने के लिए भी कोई गा रहा है तो भी इस प्रार्थना, क्योंकि चक्रवर्ती पाद के द्वारा लिखी गई टीका, सॉरी सॉन्ग है, ये भगवान को बहुत प्रिय करता है। कभी कभी कैसे भगवान किस पे कृपा करते हैं हम कुछ कह नहीं सकते। एक समझ रहे ना, एकदम भौतिकतावादी व्यक्ति और संसार दावन लगा रहा है, वो अनुभव भी ना कर रहा हो कि संसार दावन है, <laughs> लेकिन कम से कम भजन वो गा रहा है जो आचार्यों के लिए। ये आचार्यों की अद्भुत कृपा है। हम आज को आज कुछ गिन नहीं रहे हैं, आगे जाके देखेंगे किस प्रकार से भगवान की भक्ति में हर व्यक्ति बढ़ जाता है। यस प्रभु।
शायद ध्यान होगा।
तो अब मैं खाली कहना चाहता हूं कि सुनने से एक भौतिकतावादी व्यक्ति के हृदय में भी इच्छा आ गई ना, अरे गोलोक चले जाते तो बड़ा अच्छा होता। अब वो एक वो इच्छा कभी ना कभी तो भगवान वो फलित होगी ना, उसकी इच्छा आई ना कि मैं गोलोक पहुंच जाऊं। आप लोगों की इच्छा होती ना गोलोक पहुंच जाएं, योग्य समझते हैं अपने आप को, योग्य नहीं समझते लेकिन रूप गोस्वामी बोलते हैं कि मैं तो पहले से ही बोना हूं और चंद्रमा पकड़ना चाहता हूं। लंबा आदमी ऐसे चंद्रमा नहीं पकड़ सकता और मैं तो पहले से ही बोना हूं, तो मैं अयोग्य हूं, लेकिन आपके गुणों को देख करके मुझे लोभ हो रहा है कि मुझे सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। मेरी बातें समझ रहे हैं? भगवान के दिव्य गुणों, उनकी कृपालता को देख करके भक्त को लोभ होता है। अपनी तरफ देखता है तो कहता है मेरे को तो कोई योग्यता नहीं है। कुछ कह रहे थे आप? समझ में आ गया? तो सुन करके इस प्रकार से गोलोक जाने की स्पृहा हृदय में आ जाती है भक्त को। यस।
यानी एक बार ध्यान दीजिएगा, वह आध्यात्मिक लोक में भी नहीं जाना चाहते।
वे केवल
पॉइंट समझ में आ रहा है? पॉइंट ये है कि इस जगत के दुख की निवृत्ति मात्र के लिए वह वैकुंठ नहीं जाना चाहते। ये चीजें क्लियर होते होनी चाहिए। वे भगवान के पास जाकर के उनकी सेवा करना चाहते हैं, इसलिए भगवान को प्राप्ति करना चाहते हैं। जीवन का जो परम लक्ष्य है वह थोड़ा क्लियर होना चाहिए। ठीक? यस।
तो प्रभु जी हमें अपनी प्रार्थनाओं में क्या ये चीज रखनी चाहिए कि भगवान अपने धाम में बुला लीजिए, ऐसा कुछ रखना चाहिए?
हम्म। नहीं, प्रेम बिना व्यर्थ मोरा दरिद्र जीवन, दास करी वेतन मोरा दिया प्रेम धन। महाप्रभु की प्रार्थना, बस और कोई प्रार्थना नहीं। क्योंकि बिना प्रेम के आपके चरण में प्रेम नहीं है तो मेरा जीवन व्यर्थ है। भगवान तुम मुझे अपनी सेवा में नियोजित कीजिए और आपके चरण में प्रेम दीजिए, बाकी सारे जो पुरुषार्थ हैं उसके अंदर आ जाएँगे, अपने आप आ जाएँगे, वो सब मांगने की जरूरत ही नहीं। हम लोग के लिए समझना कठिन है, लेकिन जो भगवत प्रेमी होता है उसके लिए कोई दुख नहीं जगत। कहीं पे भी रहे उसे भगवान का दर्शन होता है। भगवान को प्रभुपाद जी इस संबंध में बहुत सुंदर उक्ति कहे। एक बार प्रभुपाद जी अपने रूम में बैठे हुए थे, वो जप कर रहे थे और वो रो रहे थे, आँखों से बहुत अजस्र आँसू बह रहा था। और फिर प्रभुपाद ने आँखें खोली और उन्होंने अपने शिष्य को जो वहाँ पे था बोला कि मैं कृष्ण को एकदम सामने देख सकता हूँ और ये सब मेरे गुरु महाराज की कृपा से है। और प्रभुपाद से रो रहे थे। अद्भुत है, एकदम अद्भुत है। सो we can not understand कि इसका मतलब क्या है, भगवान का प्रेम का अर्थ क्या है, ये भी हम समझ नहीं पा रहे। बस मति भगवान में ही जा रही है। और इसको मैं जहाँ तक मुझे स्मरण तीन पच्चीस बत्तीस में जरा देखिए, किसी को भी गीता बेस है तो उसमें देखिए तीन पच्चीस बत्तीस में बोला गया है कि जब कोई किसी का भगवान से इस प्रकार से प्रेम में संबंध हो जाता है तो आ, मुक्ति से भी गरीयसी, मुक्ति से भी श्रेष्ठ है। आज ही सुन रहा था कि मुक्ति जो है यह तो केवल दुखों के, संसार के दुख से निवृत्ति मात्र है, लेकिन प्रेम मतलब भगवान से चार प्रकार के रसों में संबंध स्थापित होना, और ये हो जाए तो फिर काल भी उस, उस संबंध को कभी नष्ट नहीं कर सकता। है इसमें लिखा है तीन पच्चीस बत्तीस ही है क्या? दिखाइए। हाँ हाँ, जब यह सेवा भाव किसी हेतु के बिना श्री भगवान की सेवा में लगा रहता है तो वह सिद्धि से कहीं बढ़कर है। अनिमित्ता भागवती भक्ति सिद्धिर गरीयसी। अनिमित्ता मतलब कोई कारण नहीं कि मैं क्यों भगवान की भक्ति कर रहा हूं, एकदम सहज भाव से भगवान की सेवा हो रही है, प्रेम से सेवा हो रही है, तो यह मुक्ति से भी श्रेष्ठ है। तो इस प्रकार से तो समझ रहे हैं जी पुरुषार्थ। इसीलिए बहुत भगवत गीता सुनना बहुत जरूरी है ताकि क्लियर तो हो कि हम भक्ति कर किस लिए रहे हैं। आगे पढ़िए, कुछ डाउट है प्रभु जी? ठीक।
वे केवल कृष्ण तथा कृष्ण के सामीप्य चाहते हैं, अन्य कुछ नहीं। यही जीवन की सबसे बड़ी सिद्धि है। इस श्लोक में भगवान् कृष्ण के सगुणवादी भक्तों का विशेष रूप से उल्लेख हुआ है। ये भक्त कृष्ण भावनामृत में जीवन की परम सिद्धि प्राप्त करते हैं। दूसरे शब्दों में वे सर्वोच्च आत्माएँ हैं।
मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ कि जब हम भगवान का प्रेम प्राप्त करना चाहते हैं तो भगवान बड़े प्रसन्न होते हैं कि यह तो मुझसे सर्वश्रेष्ठ वस्तु मांग रहा है। तो उसमें जितनी भी बाधाएँ आती हैं उसको भगवान स्वयं ही नष्ट कर देते हैं। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? क्योंकि हम सर्वश्रेष्ठ पथ पे हैं, वो पथ पे जो उस पथ को स्वीकार करता है वह भगवान को बहुत प्रिय होता है। प्रमाण बारह बीस भगवत गीता। ये तु धर्मामृतम मदम यथोक्तम पर्युपासते। इस प्रकार से जैसे मैंने इस धर्म के पथ को बताया, जो उसको स्वीकार करता है वह मुझको भक्तास्ते तीव में प्रिय, ऐसा भक्त मुझे बड़ा प्रिय होता। तो जिसने भक्ति के पथ को स्वीकार किया वह भगवान को बहुत प्रिय है। भगवान स्वयं उसकी बाधाओं को सब अपने आप काट देंगे। लेकिन चित्त मत मत चित्ता सर्वदुर्गाणी, चित्त को भगवान में लगाना होगा। चित्त तभी लगेगा भगवान में जब प्रचुर मात्रा में भगवान के बारे में सुनेंगे। कोई प्रश्न है यहाँ तक? नेक्स्ट देखते हैं।